भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल आटीसी करेरा का ग्यारा जन्वरी को बारवा स्थापना दिवस मनाया गया आटीसी करेरा के स्थापना ग्यारा जन्वरी दुहजार ग्यारा को हुई थी आटीसी के बारवे स्थापना दिवस परमोकी अदिती के रूप में पूर्व डियाईजी सेवा निवर्तार के पटारिया शामिल हुए पटारिया ने अपने उद्बोधन में कहा कि हीम वीरो का सबसे अच्छा रिक्रूट ट्रेनिंग सेंटर करेरा है करेरा को आटीबीपी ने ही पहचान दी है जिससे पूरे देश में नाम है करेरा के आरतिक सिती भी मजबूत होती है जब मैं यहाँ स्पोर्ट बटालियन में सेनानी थी है तब मैंने जानकारी दी थी कि हमारे पास 1098 एकड जमीन थी उसी कारण आर्टीसी के स्थापना यहाँ हो सकी है डियाईजी श्रीखनी ने संस्थान की उपलब्धियों को गिनाते हुए संस्थान द्वारा चुलाए गए अभियान आधि की विस्तार से जानकारी दी मुख्यातिती को स्मृती चिन भी भेट किया गया वहीं कारिकरम का शुभारंब 10 बजे हुआ जिसमें ITBP, RTC, DIG, सुरिंदर, खनी के दुआरा मुख्यातिती का स्वागत किया गया विशिशर्थिती सपोर्ट, वैपन, ट्रेनिंग स्कूल, APS, निबाडिया, वासिनानी स्पोर्ट, वाहिनी, अभे, चंदर, सहीत, अधिनस, अधिकारी, हेंबीर, तता प्रसिक्षर्थ, सार्थी, तता पत्रगार, गड़, उपस्तित थे करेरा से बहुत पराना संबन्ध है, जब लगबद ITVP 1962 में रेज हुई उसके बाद, लगबद 1964 पैशट में, करेरा में नौदाओं से सिफ्ट हो गई थी, और तब से अभी तक, यहां पर अभी तीन संस्थान काम कर रहे हैं, करेरा के विकास में, ITVP का बहुत योगदान है, एक तो देश में पहचान दी है, दूसरा, यहां पर हजारों लोग रह रहे हैं, जब करेरा की एकोनोमी उससे बढ़ती है, करेरा का विकास के लिए ITVP एक प्रमुक संस्थान है, RTC के कारण, SPT के कारण, SWTS के कारण, करेरा और आजपास के छेत्रों के बहुत से लोग ITVP में भरती हुए, आज से नहीं पहले से, 64-65 से, और बहुत से लोग रिटाइड होके, यहां सैटल्ड भी हो गए हैं, यहां पर एक और SWTS जो बना है, जब SPT थी, SWTS नहीं बनाता, तो फिल्ड फाइरिंग रेंज के लिए, अमोला, पुराना अमोला गाउं में, जमीन की तलास की गई थी, औ और उस समय कलेक्टर से पुरी श्रीवास्तों ने सेक्शन 4 का नोटे स्वीट निकाल दिया था, लेकिन किसी कारण बस वो जमीन नहीं ली गई, क्योंकि जमीन के बदले जमीन दी जा रही थी, निकालने की प्रमपरा आराम हुई, शिरिभावव सिंग उमारिक शक्त के कुशल नित्रेश्ट में, आठीसी करेरा को दो बार, 2018, 2017, 2020 में, बलके सब्स्रेश्ट प्रस्रिक्षन के इंदर के रूम में चुना गया, यही नहीं, इसके साथ ही इस प्रस्रिक्षन संस्थान को आईये सो, 9001 द्वारा भी परमानित किया गया है, इस प्रस्रिक्षन के इंदर के साबित होने के पश्चाथ से, आठीसी करेरा से, 17 रिक्रूट के बैच पास आउट हुएं, जिन में 6300 रिक्रूट, एक स्पोर्ण सिभाई बन कर त्यार हुए हैं, इसके साथ ही, वर्ष 2018, 18-19 में, मद्या प्रदेश पुलिस के रिक्रूटों का बैच भी इसी संसान से परशिक्षर प्राप्त किया है, जिसमें 848 परशिक्ष्यू शामिल हुए थे, समय समय पर इस सर्विस कोर्सस जैसे की PPSLC, ACC, UOC, SLC, इतियादी के कोर्सस भी संसान में लगातार चलाए गए है जिर में लगवग 9100 प्रिक्षनार्थियों ने प्रिक्षन प्राप्त किया है